मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. महज 50 रुपए चोरी के मामले में एक राक्षस बाप ने अपने 10 साल के मासूम बेटे को पीट पीट कर मार डाला। बेटे के हत्या के मामले में पुलिस ने आरोपी बाप को गिरफ्तार कर लिया है। ये पूरा मामला ठाणे के Kalwa इलाके के वाघोबा नगर के जय संतोषी चाल का है। 29 दिसंबर की रात में ये पूरा हादसा हुआ है। इस कलयुगी बाप की करतूत जिसने भी सुना वो दंग रह गया। महज 50 रुपए के लिए बच्चे की इस बाप ने जान ले ली। डॉक्टरों के मुताबिक बच्चे के शरीर पर कई जगह चोट के निशान है और दोनों हाथ और बाएं पैर की हड्डी टूट गई है और खोपड़ी में भी चोट लगने की वजह से इस बच्चे की मौत हुई है। आरोपी बाप का नाम संदीप उर्फ बबलू ओम प्रकाश प्रजापति 41 वर्षीय है। बताया जा रहा है कि 10 साल का करण प्रजापति ने घर से 50 रुपए ले लिए थे और इसकी जानकारी जब इस शराबी बाप संदीप को लगी तो बच्चे के साथ मारपीट शुरू कर दी। बेरहमी से पीटने के बाद इसे कंबल में लपेट दिया। इस घटना की जानकारी किसी ने पुलिस को दी और मौके पर Kalwa police पहुंची और बच्चे के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस ने 10 साल के मासूम बच्चे की बहन से पूछताछ की तो बहन ने बताया कि 50 रुपए करण प्रजापति ने ले लिया था और इसीलिए उसके बाप संदीप ने बच्चे को मारा है। हालांकि शराबी बाप संदीप को अब पुलिस ने 302 के तहत गिरफ्तार कर लिया है और इसे सलाखों के पीछे भेज दिया है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.